Hello welcome back friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mission With Aakash में। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस वीडियो में 22 जून से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की। दोस्तों वीडियो के सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। पहली बार भारतीय रेलवे के सेंट्रल रेलवे जोन ने किस रेलवे स्टेशन पर एक नई इनोवेटेड ऑटोमेटेड टिकट चेकिंग और मैनेजिंग एक्सेस मशीन स्थापित की है? इसका राइट आंसर है नागपुर रेलवे स्टेशन। दोस्तों कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रसारण को रोकने के लिए नागपुर रेलवे स्टेशन पर ऑटोमेटेड टिकट चेकिंग और मैनेजिंग एक्सेस मशीन स्थापित की गई है। दोस्तों वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी जानकारी मिले। आइए देखते हैं दूसरा प्रश्न। एशियाई विकास आउटलुक 2020 के अनुसार एडीबी ने 2020 में क्षेत्र के लिए कितने प्रतिशत की वृद्धि का अनुमान लगाया है? इसका राइट आंसर है 0.1%। एशियाई विकास आउटलुक 2020 के अनुसार एडीबी 2020 में इस क्षेत्र के लिए 0.1 की वृद्धि का अनुमान लगाया है। एशियाई विकास बैंक के पूर्व अनुमानों के एक नए सेट के अनुसार 2020 में एशिया का विकास मुश्किल से बढ़ेगा। आइए देखते हैं तीसरा प्रश्न। 22 जून 2020 से National Institute of Public Finance and Policy के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार कौन संभालेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, इसका राइट आंसर है उर्जित पटेल। दोस्तों आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल 22 जून 2020 से National Institute of Finance and Policy के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालेंगे। उर्जित विजय केलकर का स्थान लेंगे, जिन्होंने 1 नवंबर 2014 को पदभार ग्रहण किया था। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का विषय क्या था? दोस्तों इसका विषय था yoga for health, yoga at home. हर साल 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। योग दिवस मनाने का प्रस्ताव पीएम मोदी ने 2014 में महासभा के उनहत्तरवें सत्र के उद्घाटन के दौरान अपने संबोधन में किया था। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो हमारे वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा, उसको दबा दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आइए देखते हैं पांचवा प्रश्न। भारत में राष्ट्रीय वाचन दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर है 19 जून को। भारत में 19 जून को राष्ट्रीय वाचन दिवस मनाया जाता है। उत्सव को पुस्तकालय आंदोलन के पिता स्वर्गीय पी एन पनिस्टर के सम्मान में चिन्हित किया गया है। दोस्तों यदि आपकी कोई क्वेरी हो या आप हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल से हमें संपर्क कर सकते हैं। आईडी स्क्रीन पर दी हुई है, आपसे हम वहां बात करेंगे। आइए देखते हैं छठा प्रश्न। भारत के शीर्ष दवा नियामक ने कौन सी घरेलू दवा कंपनियों को एंटीवायरल दवा रेमडेसिविर के विपणन प्राधिकरण के लिए मंजूरी दे दी है?
इसका राइट आंसर है सिप्ला एंड हेटेरो। दोस्तों, यह केवल मध्यम बीमारी वाले कोविड 19 रोगियों पर प्रतिबंधित आपातकालीन उपयोग के लिए है। आइए बात करते हैं सातवें प्रश्न की। दोस्तों, आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। विश्व सिकल सेल दिवस हर साल कब मनाया जाता है? दोस्तों, ये मनाया जाता है 19 जून को। इस दिन का उद्देश्य राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सिकल सेल विकारों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। सिकल सेल विकार बीमारियों का एक समूह है जो लाल रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है। दोस्तों, हम आपके लिए वीडियो में सिलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आते हैं, सो आप वीडियो को पूरा देखा करिए। आइए देखते हैं आठवां प्रश्न। एक अगस्त 2020 से प्रभावी बीएमडब्ल्यू ग्रुप इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है विक्रम पावाह। नई भूमिका में विक्रम के लिए एक अतिरिक्त प्रभार है जो बीएमडब्ल्यू समूह ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में अपनी मौजूदा भूमिका में काम करना जारी रखेगा। विक्रम ने अपनी पिछली भूमिका भारत के संचालन के अध्यक्ष के रूप में किया था। देखते हैं नौवां प्रश्न। ए बर्निंग उपन्यास का लेखक कौन है? इसके लेखक हैं मेघा मजूमदार। यह पुस्तक तीन पात्रों टॉमी ऑरेंज, याया गैसी और झुम्पा लाहिरी के जीवन के बारे में है, जो फिल्म उद्योग में प्रसिद्धि दिलवाकर भारतीय समाज में बदलाव के साथ राजनीतिक शक्ति के लिए मध्यम वर्ग का उत्थान करना चाहते हैं। दोस्तों, आपको वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा। आइए देखते हैं दसवां प्रश्न। हाल ही में किसे जेएसडब्ल्यू सीमेंट का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है इसमें दोस्तों दो लोगों को किया गया है, तो इसका राइट आंसर है सौरभ गांगुली और सुनील छेत्री। जेएसडब्ल्यू सीमेंट ने सौरभ गांगुली के साथ साथ भारतीय राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के कप्तान और बेंगलुरु एफसी सुनील छेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। सौरभ गांगुली वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो यहीं तक थी। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। दोस्तों, प्रतिदिन ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।